मेलगाट के जंगलों वाले सिमाओं से सटे मध्यप्रदेश के नेपानगर में बीते सोमवार की देर रात जीजा और साले शिकार के लिए निकले थे जिसमें साले का निशना चुक जाने से जीजा को गोली लगने से उसकी मोथ हो जाने की घटना घट गई इस घटना से मध्यप्रदेश के नेपानगर सहीत मेलगाट सिमा शेत्र में खलबली मची हुई है नेपानगर शेत्र बाकडी में बीते सोमवार देर रात जीजा साले शिकार के लिए निकले थे कि तभी साले का निशना चुक गया और गोली सिधा जीजा की पीठ में जा लगे प्राप्त जानकारी के मुताबिक सोमवार देर रात करीब अकरा भजे बाकडी शेत्र के जंगल में तेन सिंग अपने साले कमल के साथ शिकार पर निकला था उनके पास बारा बोर की बंदुक थी जीजा आगे टॉर्श दिखाते हुए चल रहा था तभी पीछे साले का निशाना चुका और गोली तेन सिंग की पीठ में लग गई जिसे जीजा की मोध हो गई सुचना मिलने पर मंगलवार सुबा नेपा थाना पुलीस मोके पर पहुचे आरोपी साले को पुलीस ने गिरफतार कर लिया स्ड़ी पियो कनेश ने कहा बाकडी से करीब एक किमी अंदर जीजा साले शिकार की ले गए थे तब यह हाथसा हुआ हाथसे में जीजा की मोध हो गई मामले की जाच की जा रही है आरोपी साले को पुलीस ने गिरफतार कर लिया है शिकार सहीद बंदुक आदी मामले में नेपा पुलीस पुख्ता पूश ताच कर रही है मेलगाट के जंगलों की सिमाएं मध्यप्रदेश के जंगलों से सटी रहने से दोनों ही और अवेज शिकार का खत्राब बना रहता है जंगलों में होने वाले शिकार से संबंदित मामला मध्यप्रदेश के नेपा नगर पुलीस स्टेशन अंतरगत उजागर हुआ है जिसमें साले का निशाना चूकने से जीजा की मोध हो जाने की घटना ने मध्यप्रदेश सहित मेलगाट शेत्र में खलबली मचा कर रख दी है क्या रीजन क्या उस प्रतम द्रश्टे के सामने आ रहा है कि इनके पास में जो भरमार बंदुक थी वह अवेद तरीके से इनके पास में रखी हुई थी वह लोग जंगल में जा रहे थे शिकार करने के उद्देश से जा रहे थे परन्तु वह मिस हैंडलिंग हुई और जो उसका साला था उसके साले कमल से उसमें गोली चली जो आगे चल रहा था था तेंसी उसको जा करके लग दी कुछ इस प्रकार का घटना करम हुआ है अभी और था उस एंविस्टिगेट कर ले हाँ इसमें आरोपी है कमल इसको गिरफतार कर ले है तस्मीन शेक सुलिमान मेमन जुगल किशोर जैसवाल के साथ शकील एहमद विदर्बनी उस्धारनी